Hello everyone and welcome to make in success. दोस्तों, हमारा सिंधु घाटी सभ्यता अभी चल रहा है, तो इसको जल्दी से हम लोग एंड करते हैं और एक एक कंसेप्ट लेके, और जो सिंधु घाटी सभ्यता मैं यहाँ पे लेक्चर ले रहा हूँ, इससे बाहर आप किसी भी एग्जाम में बैठेंगे, एनी वन, यूपीएससी, यूपीपीसीएस या जितने भी स्टेट गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं, उससे बाहर कहीं नहीं आने वाला, ठीक है। तो धा-, आज हम पढ़, आर्थिक जीवन तक कंप्लीट हो गया, आज हम कंप्लीट करेंगे धार्मिक जीवन, सामाजिक जीवन, राजनीतिक जीवन। इसके बाद इन सबको एक वीडियो में समेट देंगे, ठीक। तो जल्दी से एंड हो जाएगा, ओके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Indus valley civilization का धार्मिक जीवन, ठीक है, मतलब सिंधु घाटी सभ्यता का धार्मिक जीवन कैसा था, देखिए। और इसकी जानकारी कैसे मिलती है कि उस टाइम ऐसा मतलब, अ, धार्मिक जीवन रहा होगा जब सिंधु घाटी सभ्यता थी, तो उसके स्रोत के बारे में जान लेते हैं कि ये जानकारी हमको मिलती कैसी है, तब हम बताते हैं कि उस समय धार्मिक जीवन के जो पक्ष रखे गए हैं और किस किस टाइप से रखे गए, ठीक है। स्रोत, सबसे पहला स्रोत ये है कि मुहरें, जो मुहर हैं उस पर कैसे अंकन है, किस टाइप की बनी है, किस धातु से बनी है, ठीक है। एक स्रोत ये है। एक है आपका मृदभांड, ठीक है, क्या है, मृदभांड। मृदभांड मतलब जिसमें, अ, रखा जाता है, ठीक, पॉटरी जिसे बोलते हैं, और मृण मूर्तियां, ठीक, ये सब स्रोत हैं कि उस समय का धार्मिक जीवन कैसा था, ठीक है, ईटीसी और बहुत सारी चीजें हैं। और देखिए सबसे बड़े ये बताएं कि लिखित जानकारी का अभाव है भाई, कोई लिपि नहीं मिली, और मिली जो है लिपि, लिखित जानकारी का अभाव है, जो क्योंकि इंडस, Indus valley civilization से जो लिपि हमको प्राप्त हुई है, भावचित्रात्मक लिपि है सिंधु घाटी सभ्यता का, उसे आज तक पढ़ा नहीं जा सका है, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है अभी तक उससे हम लोग पढ़ नहीं पाए हैं, और इसीलिए इसको बोलते हैं आद्य ऐतिहासिक काल के अंतर्गत सिंधु घाटी सभ्यता आती है, ठीक है। अब चलिए, अब दे-, देखिए ये आपका हो गया जानकारी के स्रोत। अब देखिए उस समय का धार्मिक जीवन पे लोग, मतलब जो हमारे इतिहासकार हैं कौन-कौन से पक्ष रखे हैं कि किस टाइप का धार्मिक जीवन था Indus valley civilization में, ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता में किस टाइप का धार्मिक जीवन था, ओके। तो सबसे पहले देखिए कि किन किन देवी देवताओं की पूजा होती थी, ठीक है, किन किन देवी देवताओं की, किन किन देवी देव-, देवताओं की पूजा होती थी, ठीक है। आप लोग स्पीड 1.5x कर लीजिएगा। पूजा होती थी, ठीक, और दूसरा पॉइंट देखेंगे कि पूजा स्थल कौन कौन से पूजा स्थल थे Indus valley civilization में। ठीक, तीसरा पॉइंट अगर देखें कि वहां पे मूर्ति पूजा होती थी। Indus valley civilization में मूर्ति पूजा का प्रचलन था और अंधविश्वास भी था। ठीक, अंधविश्वास भी था और अंत्योष्टि संस्कार, अंत्योष्टि संस्कार था। ठीक, देखिए अंधविश्वास का मतलब ये हो गया कि ताबीज जैसे चीजें मिली, मतलब और उस इसलिए अंधविश्वास का भी प्रचलन था। जैसे ताबीज सभी लोग नहीं बांधते हाथ में, उस टाइप का वहाँ पे इंडस सिंधु घाटी सभ्यता में ताबीज वगैरह मिली है। उससे अनुमान लगाया जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में अंधविश्वास भी था। ठीक है, मूर्तियाँ मिली हैं और पूजा वाली मूर्तियाँ मिली हैं, इसलिए मूर्ति पूजा होती थी। पूजा स्थल कौन कौन से थे? ठीक है, देखिए पूजा स्थल में जैसे मंदिर मिला है, Indus valley civilization में मंदिर या पूजा स्थल के साक्ष्य, देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूजा स्थल वाला। आईवीसी में मतलब सिंधु घाटी सभ्यता में पूजा के कोई भी मंदिर प्राप्त नहीं हुआ है। ठीक है, न कोई मंदिर प्राप्त हुआ है और न ही कोई पूजा स्थल प्राप्त हुआ है। ठीक, नहीं प्राप्त हुआ है, ये नोट करिएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। नहीं प्राप्त है। सिंधु घाटी सभ्यता में न कोई मंदिर ही प्राप्त हुआ है और न कोई पूजा स्थल ही प्राप्त हुआ है। ठीक है, इतने एस्पेक्ट आपको देखने थे कि धार्मिक जीवन में जो जो पक्ष हैं चार पांच, वो कैसे कैसे हैं। ठीक है, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। ये पूछेगा कि क्या सिंधु घाटी सभ्यता में मंदिर था? नहीं था, लेकिन मेसोपोटामिया में था। ठीक है, वो वो अभी हम कंपैरिजन करेंगे सिंधु घाटी और मेसोपोटामिया की सभ्यता का, तो हम डिटेल करेंगे। ठीक है ना। देखिए मूर्ति पूजा की शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता से मानी जाती है। ठीक है, यहाँ पे आप एक नोट नोट बनाइएगा, नोट में लिखिएगा कि मूर्ति पूजा की शुरुआत, मतलब जितना भी हिस्ट्री है उसमें सबसे पहले मूर्ति पूजा की शुरुआत कहाँ से हुई? मूर्ति पूजा की शुरुआत सिंधु घाटी सभ्यता से हुई है। ठीक है, और ये पहला पॉइंट नोट में, और दूसरा पॉइंट यहाँ लिखिएगा कि मेसोपोटामिया की सभ्यता में, मतलब मेसोपोटामिया की सभ्यता में मंदिर थे, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता में मंदिर नहीं थे। यहाँ से ठीक, मेसोपोटामिया की सभ्यता में मंदिर थे और सिंधु घाटी सभ्यता में मंदिर नहीं थे। अब हम सिंधु घाटी सभ्यता के पूजा पे चलते हैं। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता में जो पूजा होती थी वो किन देवी देवताओं को होती थी, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से कथन के रूप में पूछा जा सकता है और पूछा गया भी है। ठीक है, तो देवी की अगर बात करें तो एक थी मातृ देवी, सिंधु घाटी सभ्यता में मातृ देवी की पूजा होती थी, और एक था आपका पृथ्वी देवी। ठीक, इन दो देवियों की पूजा होती थी। और देवता की बात करें, देवता में जैसे सबसे पहले तो प्रोटो शिवा, इसीलिए शंकर भगवान को बहुत ही पुराना माना जाता है कि सबसे उन्हीं से सब प्रचलन है, क्योंकि प्रोटो शिवा की मूर्ति मिली थी वहां पे। ठीक है, प्रोटो शिवा जिसे बोलते हैं शिव और पशुपति, इन सभी लोगों की पूजा होती थी, ये देवता लोग थे। ठीक है, और मोहनजोदड़ो से योगी की मुद्रा मिली है। ठीक, योगी की योगी की मुद्रा मिली है कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। ठीक, मोहनजोदड़ो से योगी की मुद्रा मिली है। देखिए योगी की मुद्रा जो मोहनजोदड़ो से मिली है उससे ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि आदि शिव, मतलब आदि शिव जिसे बोलते हैं प्रोटो शिवा, पशुपति की पूजा होती थी। ठीक है, इसी से अनुमान लगाया जाता है। और देखिए ढेर सारी मृण मूर्तियां भी मिली नारी की। ठीक है, इससे हम अनुमान लगाते हैं कि मातृ देवी की पूजा होती थी। जब सिंधु घाटी सभ्यता की मतलब उस अभी जब खुदाई हुई है तो बहुत सारी मृण मूर्तियां मिली हैं नारियों की। ठीक है, उससे अनुमान लगाते हैं कि मातृ देवी की पूजा होती थी। इसी के आधार पर कुछ लोग मातृ सत्तात्मक का अनु, आ, मतलब अनुमान लगाते हैं कि उस समय जो सिंधु घाटी सभ्यता थी मातृ सत्तात्मक थी। ठीक है, क्या थी? मातृ सत्तात्मक, मातृ सत्तात्मक थी जब सिंधु घाटी सभ्यता का अनुमान लगाया जाता है। ठीक है ना, क्योंकि बहुत सारी मृण मूर्तियां मिली हैं नारियों की। ठीक, और प्राकृतिक शक्तियों में अगर देखा जाए तो प्राकृतिक शक्तियों में पशु पूजा होती थी, पशु पूजा। ठीक, पशु पूजा के बाद वृक्ष पूजा, वृक्ष पूजा में नाम भी आता है कौन सा वृक्ष, तो पीपल का वृक्ष का पूजा होता था सिंधु घाटी सभ्यता के समय। और पॉइंट्स लिखिए कि जल पूजा होता था। ठीक, जल पूजा, सूर्य की पूजा लोग करते थे सिंधु घाटी सभ्यता में, सूर्य पूजा। इसके बाद अग्नि और जल, जल तो बता दिए, ठीक ना, अग्नि पूजा भी होती थी, ठीक। और एक और है कि स्त्री के गर्भ से पौधा निकलते हुए एक मुहर पर जो सिंधु घाटी सभ्यता में मिला है, इससे कुछ लोग ऐसा अनुमान लगाते हैं कि पृथ्वी देवी की पूजा की पूजा की जाती थी, ठीक है। जैसे स्त्री का, स्त्री के गर्भ से वृक्ष निकलते हुए मतलब मुहर पे ऐसा चित्र मिला है, जिससे अनुमान लगाते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में पृथ्वी देवी की पूजा हो, होती थी, ठीक है। और जो पशु पूजा होती थी, पशु पूजा में मैंने बताया कि कौन कौन से पशु थे। सबसे प्रचलित पशु कौन सा था? कुबड़ा वाला बैल, ठीक है। पिछली वीडियो में मैंने आई थिंक बता रखा है कि कुबड़ा वाला बैल, ठीक। पशु की पूजा होती थी कुबड़े वाले बैल की। वृक्ष में कौन सा था? पीपल का वृक्ष था, ठीक। और जल पूजा जैसे बृहद स्नानागार की लोग मतलब धार्मिक प्रयोजन में लोग वहाँ जाते होंगे। सूर्य की पूजा कैसे अनुमान लगाया जाता है कि सूर्य की पूजा होती थी? क्योंकि स्वास्तिक का निशान मिला है वहाँ पे, ठीक है। जो स्वास्तिक का निशान होता है वो वहाँ से प्राप्त हुआ है, ठीक। स्वास्तिक कैसे बनता है, ठीक है, स्वास्तिक का निशान मिला है, इससे अनुमान लगाते हैं कि सूर्य की पूजा भी होती थी, ठीक है। अग्नि की वेदिकाएं भी नहीं है चौकोर, जैसे अग, जिसमें यज्ञ वगैरह होती हैं, ऐसे वहाँ पे वेदिकाएं प्राप्त हुई हैं, ठीक है। इससे अनुमान लगाया जाता है कि अग्नि की भी पूजा होती थी, ठीक है। ये हो गया आपका सिंधु घाटी सभ्यता का धार्मिक जीवन। इसमें एक चीज़ और था धार्मिक जीवन में कि जो मैंने एक पिछले स्लाइड में बताया था कि अंत्योष्टि संस्कार, अंत्योष्टि संस्कार का मतलब क्या होता है, इसके बारे में आप लोग थोड़ा जान लीजिए, ठीक है। अंत्योष्टि संस्कार, अंत्योष्टि संस्कार में देखिए तीन चीजें सम्मिलित होती हैं और ये इससे आप लोग परिचित होंगे, लेकिन जब भी डिटेल करेंगे तो पूरा आपको कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अंत्योष्टि संस्कार का मतलब एक होता है उसमें पूर्ण समाधिकरण। पूर्व पूर्ण समाधिकरण में जो मरे मरा हुआ व्यक्ति होता है, मतलब या लाश जो होती है, उसे दफनाने का पूर्ण समाधिकरण कहते हैं। जैसे वर्तमान में इस्लाम धर्म में क्या होता है, पूर्ण समाजी समाधिकरण, ठीक है। इस्लाम धर्म में क्या हो रहा है इस समय, पूर्ण समाधिकरण, ठीक। आंशिक समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण का मतलब होता है लाश को कुछ दिनों तक पक्षियों या किसी भी जीव को खाने के लिए मतलब छोड़ दिया जाता है, और जो बचा हुआ अवशेष होता है उसे दफना देने पर आंशिक समाध आंशिक समाधिकरण कहते हैं। जो वर्तमान में कौन सा समुदाय कर रहा है, एग्जाम्पल अगर लें तो वर्तमान में पारसी समुदाय कर रहा है, पारसी समुदाय के यहाँ अगर कोई किसी की डेथ हो गई तो अपने वो जो जिसकी डेथ हुई है उसको जान मतलब खाने के लिए छोड़ देते हैं, ठीक है, और जो अवशेष बचता है उसको दफनाते हैं, ठीक। और अब आते हैं दाह संस्कार और कलश। इसके बारे में तो आप लोग प्रचलित, बहुत ज़्यादा प्रचलित है, क्योंकि मरे हुए व्यक्ति को जला दिया जाता है और उसकी राख को कलश में रखकर जल में प्रवाहित कर दिया जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे अभी भी वर्तमान में हिंदू धर्म में ऐसा होता है, ठीक है। इसे बोलते हैं दाह संस्कार या कलश संस्कार भी बोलते हैं, ठीक है। देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण, दाह संस्कार तीनों होता था, ठीक है ना। ये तीनों प्रक्रिया पहली, दूसरी और तीसरी इंडस वैली सिविलाइजेशन में तीनों ये होता था, इसलिए मैं, मैंने बताने का सोचा, ठीक है ना। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के धार्मिक जितने भी एस्पेक्ट थे और जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं, मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है, इससे बाहर कहीं नहीं आने वाला है। कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो कैसे लगा, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं हम इंडस वैली सिविलाइजेशन का सामाजिक जीवन देखेंगे, राजनीतिक जीवन देखेंगे, फिर पतन देखेंगे और कालानुक्रम देखेंगे, ठीक है। फिर एंड हो जाएगा। Okay, thanks for watching this video, see you next time. Share जरूर करिए।